और दोस्तों आज मैं शेयर करूँगा आपसे कुछ ऐसे पॉइंट कुछ ऐसी चीजें जिसे हम अपने बिजस को बढ़ा कर सकते हैं और ऐसी कौन कौन सी चीजें हुई है जो और मेरा बैक्ग्राउंड क्या है वो भी मैं आप सब लोगों से शेयर करना चाहूंगा चलिए स् पैदा भी डेली में हुआ हूँ और पढ़ाई लिखाई और जो क्यतना वो सारी चीजें डेली के अंदर हुई है अगर मैं अपने होम्टाउन के बारे में बात करूंगा यानिके मेरा बैक्ड्राउंड के बारे में बात करूंग तो मेरा होम्टाउन जुहां वह यूपी क अगर आगए लाग़ रुपर से कम है तो वह मिड्ल क्लास में आता हूं अगर मैं अपनी आपनी बारे में बात करूंग तो आज में मदर फादर के साथ मेरे तीन सिस्टर्स हैं और क्योंकि मैं उल्फिस एक वाइव हैं और फादर के बारे मैं बात करूं तो अब भी भी पूस्ट ऑफेस में डेली के अंदर जॉब है और पूस्ट ऑफिस में अभी वह सब्सक्राइब में अगर मैं अपनी पढ़ाई लिखाई के बात करो तो मैं एक छोटे से प्राइवेट स्कूल से पढ़ा हुआ हूँ और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि मेरे नाम किया कि यह बहुत लगाया जाता है सी स्टुडेंट तो येस के बाद मैंने अपना सी की पढ़ाई करनी से अधिर सारी साल की मैंने सेकेंड लेवल लेकिन वह में और नमबर लटक जाता था यह अंबasu तब तक मेरे पास विस्तिव जैसा प्लैट्फॉम नहीं आया था तब तक मैं सीए बैक अग्टस्जु बैक करतारा करतारा और 2015 तक आप समझ सकते हैं सबर्ट कर देता है नहीं होगा लेकिन जब बिलकुल नजदीक पहुँचते हैं तो फिर आदमी कहता है चलो करतें, टो यह करतेकंखने जब तक मुझे वेस्टीज प्लैटफरं मिला वेस्टीज प्लैटफरम चाहनी लेकिन दोजार पंदर में फड़री के अंदर एक व्यक्ती मेरे घर पर आते हैं और मेरे फादर को प्लाइन दिखा दें उनने प्लाइन दिखाया है उन्हों की नजर पढ़ते हैं मिरे उपर तो उन्हों ने मुझे रोग लिया क्योंकि उनको पता चलगए कि मेरे फादर तो जॉइन करेंगे नहीं उनको समझ भी नहीं आ रहा तो उन्होंने मेरे हाथ पगड़के मुझे भी ठालिया कि तुम यहाँ बैठा हो मैं तुम को समझाता हूँ लेकिन कभी ऐसी चीज़ा देखी नहीं तो मेरे लिए सब कुछ अजीव गरीब सी चीज़े थी पहली बार था इसलिए तो बहुत कुछ समझाने की कोशिश करी लेकिन मेरे कुछ समझ में नहीं आया सब उपर से निकलता गया बस एक चीज समझ गया उन्होंने प्रेजेंटे लोहे वाले स्टील जो भी डालते हैं और कोशी इलाज नहीं मैंने का जब डॉक्टर्स मना कर रहा है तुम कैसे कंपनी के प्रड़क्ट जो है वो काम करेंगे मैंने बिल्कुल बना कर जाएग यह सब बेकार की चीज़ें उन्होंने उनको इतना कॉन्पिटेंस था कि उन् यूज करने के बाद अगर मैं बात करूँ कि जब बिलीव नहीं होता है तो आप उसको मेडिसन की तरह नहीं खाते हैं अगर बिलीव होता है जैसे डॉक्टर आपको खुराग देते तो आप सोबह भी खाएंगे दुपर भी खाएंगे शाम भी खाएंगे क्योंकि आपको है कि मुझे बुखा ठीक करना है दो दिन के अंदर लेकिन अगर बिलीव नहीं होता है तो कभी खाया कभी नहीं खाया तो जो 90 कैप्सूल आते थे यानि के लगबग एक से रीड़ मैने का कूर्स था वो लगबग तीन से साड़े-3 मैने चला क्योंकि वो कभी खाया कभी न तो अब समस्य यह थी कि मैं उनको बुलाना नहीं चाहता था वो आएगा फिर करो यह करो अधार कर तो मैंने का यह सब पंगे में नहीं पढ़ना इकाम करते हैं मेडिकल स्टोर पर जाते हैं मैं वो दोनों बॉक्स लेकर मेडिकल स्टोर गया उसने मना कर दिया दूसरे पर अब समझ में नहीं रहा है प्रोड़क्त मिलेंगे कहां पर लास्ट में मुझे बुलाना उनी को पड़ा कि यह मुझे प्रोड़क्त चाहिए और मैं पैसे देने के लिए रेडि हूं उन्हें पैसे तो लूगा लेकिन साथ में पूराने पैसे भी लूगा जो प्री में दि डाली मैं बड़ा नराज भी हुआ बहुत बड़ी कहानी है इसके फीछे मैंने उन्होंने मेरी डाल दी बिना बताए क्यूंकि उस ताइम पे ना मैं आपको बतानु जब मैंने स्टार्ट के था उस ताइम पे आधा आईडी कार्ड वगरा इतना कंपल्सरी नहीं था उस त एक ती शाम को मेरे घर कैल्शिम और लेके बाद में आता उससे पहले मैंने कस्टमर के अरकॉल कर दिया कंप्लेंट कर दी कैसी कंपनी है बिना अधार के लिए बिना फोटो लिए बिना साइन कि आपकी कंपनी ने मुझे जॉइन करा यह विकार कंपनी है फाल्टू कंपनी करने की कुशिश करी बहुत अच्छा प्लेट्फॉम में आप बहुत अच्छा कर सकते हो लेकिन मैं करने वाला नहीं था तो उन्हें लास्ट में सेलुइशन बताया कि अगर आपको सच में नहीं करना तो एक चोटा सा काम करीए एक पेपर पर लिखकर देजिए अपना रि कि ग्लुकोजम लेकर आते ता मैंनों कोई कहानी भी बताई वह बहुत हसे थे मेरे उपर उन्हेंने का तुम्हारा जाता क्या है तुम घर के प्रोड़क्स लेतरों मैंने का मैंने इसको हलके में ले लिया और दिन बदिन गुजरते चले गए वह कहने लगे आप चैपत्ती मंजन वाला काम फड़ी करूंगा एक एक अटिट्यूड को रहता है कि यह काम मेरे बसका नहीं और मैं नहीं करूंगा यह मेरे लेवल और स्केटस से बाहर का काम है घर कर जाके बेशने बढ़ेंगे मुझ से नहीं होगा अच्छा लीडर्स का क्या होता है आप मैंसे बहु मेरी स्थिती समझना दोस्तों मेरी स्थिती समझना मैं यह स्टूडेंट हूँ जिसने नौ साल अभी प्रेक्टि बैक टू बैक एक डिजान दे रहा हूं और नहीं हो रहा है अब अपने को भी सेल्फ रिस्पेक्ट होती है घरवालों से पैसे कैसे मांगा यार कुछ तो हो तो मैंने इस समझने के लिए फिर बुलाया अभी तक मैं यह समझ रहा था जब मैंने उनको बुलाया वह मेरे घरा है उन्होंने ब्रांच ऑफिस में मुलाकात हुए एंडी मोहिन खांसर से पहले मैं आपको मिलवाना चाहूँगा यह जो वह व्यक्ति है जिन्होंने मिरको ग्लुकोजामाइन और कैल्शियम दिया था प्री अपने दम पर क्योंकि इनको भरोसा था तो एक बार मैं चाहूँगा आप सब लोग क्लैपिंग कर सकते हैं मेरे ग्रेट अप्लाइम के लिए तो जबरदस पसनेलिटी है और मेरी लाइफ ट्रांस्फॉर्म करने वाले क्य अगर मैं आगे बात करूं मैं कुछ स्ट्राइब करना शुरू करा था इस बिजनस को शुरू करने से पहले यह स्ट्रेग्लिंग डेज़ जब मुझे पहली बार आइट्यों के सक्सेस सेमिनार में जबरदस्ती लेकर ले जाया गया तो लिकिन जब सेमिनार में उनकी स्टोरी सुनी बात समझ में यह लोग कर सकते तो मैं भी कर सकता हूं फिर मैंने भी जाना शुरू कर दिया और आप अभी जानते होंगे आप यहां पर देख सकते हैं अर्विंद सर है अमरेश कुमार जी धर्मिंदर सिंग जी है यह सबी लोग आज लाख रुफे से ज़्यादा की इंकम कमार है यह तब की तस्वीर है यह वह स्टगलिंग डेज है आईटियों की सिएंटी हुआ गरती मेरा नहीं सुनेगा अपना काम था सिंटी में भर देना एक लीडर ढून लेते तो कोई एक लीडर मिल जाए बाहर और उसको बस काउंसिलिंग के लिए 10 मिनिट के लिए उसके साथ खड़ा कर दो यहां पर आप दिख सकते राज मौमसर घड़े हों आपनी टीम को यहां आप लोग आप लोग अब वापस देख पा रहे होंगे अब लोग आपको सब लोग ना हमको बोला करते पागल लोग है और आपको भी आज बोलते होंगे आज भी बोलते हैं दोस्तों आप काम्याब हो जाओगे तो भी आपको लोग बाहर के लोग आज भी पागली बोलेंगे और आज बोलते हैं यही वो तीन पागलते जिनको फ्यूचर दिखता था कि हां बहुत बड़ा करेंगे बहुत काम्याबी मिलेगी हम भी बड़ी बड़ी भी आएगी एक लाग का चेक भी आएगा तो बहुत ज़्यादा लोग अशा करते थे तो हम अपने आपको थ्री इडेट्स वाले लोगी समझा करते तो कोई दिक्कत नहीं आगे बहुत बड़ा होगा यह वो मेंटर है मेरे जिनसे मैंने बहुत को सीखा है दोस्त म मैं इनकी छोटी इनके बारे में थोड़ा से बताना चाहूंगा जब मुझे पहली बार ब्रांच ओफिस ले जाया गया था तो मुझे पीछे चेयर पर बिठा दिया गया और मुझे बताया गया दोस्तों कि आज एक ऐसी परस्टी आने वाले है जो कभी स्कूल ने गए और एक अदिवे उदर से अंदर कमरे में तुम तालिया बाज़ा रहे हो किस बात की तालिया भी और हो यह एक नए व्यक्ति का होता है और अब देखिए का नैंकि मैं तब नहीं आ था मुझे कुछ नहीं पता था इस इंडरस्टी के बारे में तो ईक नए परसंट की तरह में तो आयों भी नहीं बंदा प्रेजेंटेशन घतम करें तो बात समझें आते तुम पहले बजा रहे हो यह वेक्ति स्टेज पर आते हैं प्रोफाइल बताई प्रोडक्स बताना श्क्रू कर दे कर दिये और आपकी और हुआ कि जैसी सीज्टी स्टार्टी स्टार्ट होने के पर लगबग एक जैसी और यह ना तस्वीर देखके बताते हैं तो मुझे समझ में आई वक्ति अनपड़तो है क्योंकि बात मेरे समझ में पहली बार जब नोनी की फोटो थी तो ने इस परोलना बताया और जो लिखी हुए चीज़ें था वो बिल्कुल मैच नहीं करी लेकिन जब अगली बार यहोंने नोनी बताया और अब आगया इस परोलना तो बात समझ में आरे स्क्रीन पर जो लिखा था यह व्यक्ति पहले बता चुका है और जो अब यह बता रहा है यह अगली स्लाइड में है यह बात तो क्लेर हो गई लेकिन अब यह देखना है सच में पैस प्रेजेंटेशन दे रहा और अनपड़ आदमी कैसे पैसे कमा रहा है उस ताइम पे इनका सतर अजार रुपे टेस्टमोनी में बताया सतर अजार रुपे आते हैं दिमाग भी खटक रहता है प्ड़ा लिखा आदमी ज्यादा चलाग होता है तो मैं यही समझ रहा था कैसे कमाथें सतर अजार में देखना है मिटिंग खतम होने के बाद मैं अर्विंच पैसे आते हैं के नहीं आते हैं और यह बड़ा कलाकार आदमी यह पास्बुक हमीजा साथ में लगते हैं उस ताहिम पर उन्होंने पास्बुक खोल के दिखाई कि यह दिखो यह इतने का प्या सब के बाद जैसे इनकी टेस्टिमेनी खत्म होई तो इसके बाद एक और विक्तिक एंट्री हुई मचाओंगा उसके लिए ग्लैप कर सकते मिस्टर संतोष यादव जी उनकी एक बार उनकी इनके बाद एंट्री होती है उनका चैप उस तेम था भाई लाग रुपर रुपर यूसीडी का लेवल था धाई लाग रुपर का चेक स्टेज उपर खड़े होगे जो सर ने ऐसे ऐसी बाते कही ना अभी तक तो मैं वेस्टीज में नहीं हुआ था लेकिन जब संतोष सर ने कुछ ऐसी बाते कहीं लाइफ के बारे में करियर के बारे में वेस्टीज दंग से सुन लिए आना सच बता रहा हूं विजन क्लियर हो जाता है मेरा विजन क्लियर तब से हो गया था मैं वेस्टीज को डंग से करना तब से शुरू करा और उसके बाद इस इलसला चलता रहा आप यह दिख सकते हैं आज मैं बड़ा प्रावडली बोल सकता हूं तो मै बड़ी बड़ी बाते कर रहें कि इन से मैं एक एक चीज सीखी कि सर यह बताओ कि लोग पूछते चेक कितना है यह मुझा बताया करते थे कि आप चेक मत बताओ आप सीधा बोलो कि चेक मैं उनको दिखाता हूं जो सीएंटी में आते हैं जो हमारी मीटिंग में आयेगा चेक में आने के बाद मीटिंग में यह मिला आता हूं श४ता सीख को पहता है यह इस बकरते निकिंगS नहीं की शुक कि को छोटी सी बता हुआ एक साल तक मैं इसको अपने एक तो करने की कोशिश करी थी एक साल तक और मैं इस बॉजय से मुझे वक्त लगे उस दिन से मैंने सरंडर कर दिया अब जैसा सिस्क्म बोलेगा जैसा अप्लाइन बोलेगा वैसा सिए गया साइड में अब सिए से कोई मतलब नहीं है आज भी मुझे लोग पूछते हैं कि बारे में बहुत कुछ पूछते हैं मुझे कुछ नहीं पता क्यों दोजार 15 में मैं छोड़ चुका हूँ तब से बहुत कुछ बदल गया अब तो सिए का मुझे क्या चल रहा है कुछ नहीं पता भी वह सब साइड में अब बस एक ही नाम है कि हां सिए स्टूडेंट था लेकिन आज मुझे कुछ भी नहीं पता कुछ नहीं पता सब खतम सब मैं दिमाग से कर चुका हूँ जिस फील्ड में जाना नहीं उसके बारे मैं सोच नहीं क्यूं है अब वेस्टी जी है हमारे लिए बिजस को करता रहा अचीमेंट आनी शुरूई हुए इस बिजस से वह क्या चीमेंट के बारे में भी दोस्तों आपसे शेयर करूंगा मैं आपसे जब मैं इस बिजस में आया था तो मैं आपको एक छोटा सा इंसिडेंस बताता हूँ जब म पारिश का टाइम था बज़ार के अंदर वो सर weapon के अदर वो नीचे कर्णा और सारे कपडे खर आब हो चकिए और ऑcken जोज़ता कर लिए कि यह पुद्धिश न है कि पुरानी जिसके बिल्कुल चिकन हो जा चाहिए अगले दिन जाके डाउट बहुत आए था सब्सक्राइब करने के लिए तो मैंने यह वाइक से परचेज करी और उसके पास मैंने इस इस बाइक से मेरट गया आगर आगया मैं पूरी गया आप यकीन नहीं सब्सक्राइब करें लगबग एक साल के बाद उससे पहले भी थी लेकिन वह बिल्कुल सकते हो फिर अपनी परचेज करी और अपनी नहीं नहीं है आप बहुत जोड़ाएंगे जब आप नगी नहीं काड़ी आएगी आप भी बोलो कोई तो मीटिंग के लिए बोलाए कि मैं क को दिखाने के लिए कि इस ट्रेंड में थी है ना बुलेट जैसी फिलिंग दिया करती थी आवाज इसकी बड़ी शांदार थी तो इसके बाद क्या हुआ जब मेरा स्टार लेवल क्वालिफाई हुआ मेरे अप्लाइन सब पीछे पढ़गे कि सर आपका कारफंड लेनी पड़ेगे गाड़ी ले लेकिन कौनसी ले अल्रडी मीर पास रखी है घर में दो खड़ी करने के मीर पास जगह नहीं तो जबरदस्ती मुझे शोरूम में लेकर गए और एक प्लान था कि सारे शोरूम में भूमेंगे कभ भूमेंगे जो अच्छी लेगी उसमें से और सच बतारों पहली पहली शोरूम में गए मारूती में वहां पर जाकर यह गाड़ी पसंद आ गई सब लोगों ने बोला यह गाड़ी ले लो अच्छा मैं डरा हुआ था क्या साथ लाक रुपे की आएगी ब्रेजा साथ लाक रुपे की क्योंकि अभी तक पर चार लाक की सब लोगों ने जबर्दस्ती करके साड़े लाक रुपे कार टॉप मोडल बुक करा दी और यह गाड़ी सब्सक्राइंड में दिसंबर में यह 25 दिसंबर 2017 को मैंने यह वाली गाड़ी ली इस बजद से और मेरी बेटी का फर्स्ट बर्डे था यह और अगर मैं बताऊं इस इस जर्नी के बारे में तो मैंने अपनी लाइफ के अंदर पहली बार एक कार डिलिवरी के अंदर इतने सारे लोगों देखा था यह पिक्चर तो बहुत कम है क्योंकि डिस्प्ली के लिए गाड़ियां खड़ी होती है और और हमारे जो लोग थे वो सब को इसमें बुसरा है को उसमें फोटो ले रहा है विचारा मेनेजर जो कभी अपने कमरे से नहीं निकलता था वो विचारा उसके पसीने चूट रहे थे कि वह इनको साइड कर दो लोग आए और यह पहली पहला मैंने अभी तक सच बता रहा हूं मैंने अभी तक इतने सारे लोग नहीं देखे आए और इस गाड़ी को चलाते लगब चार साल फासल साड़े-चार साल हो जुके हैं और अभी एक लाख किलोमेटर में सिर्फ 300 किलोमेटर का हो रहे गए एक लगता था ताइलेंट मैं गया पहली बार कि विदेश का भी जिंदगी में कभी गया नहीं और कभी सोचा भी तबस एक ही चीज़ थी टीवी में देखा गर देखा गर देखिए यह देश है वह देश है अब डर यह लगता था पता नहीं जो लोग मेरी बाट समझ पाँगे की इसे जर्डा में अगी कैसे होगक ऑरす तो मैंने का यार मेरे साथ एक ऐसा व्यक्ति है जो हाट ट्रिप पे जाता है एक काम करते हैं उसके साथ लग लेते हैं मैंने मोहिंतर का हाथ पकड़ लिया मैं जहां जाओ मुझे मत छोड़ना क्योंकि मैं पहली बार जा रहा हूं और मुझे कोई एक्सपीरियेंस नहीं है कि पूरे ट्रिप पूरे ट्रिप इनके साथ गूंद था और यह भी बड़े मज़ी दार व्यक्ति है रहा देते हैं वह दबती है रहों दबती है रहों कभी पानी मंगा है कभी काफी मंगा है कभी मैं अच्छा मुझे इरिटेट हो रहा था सब्सक्राइब करते हैं और पूरा मज़ा लेता हूं एक छोटी एक चोटा सा इंसिडेंस फिर बताता हूं जिस जगह पर सीट पर हम बैटे तो जो एक अरो पूरा इंस्ट्रेक्शन देती है कि अगर कुछ हुआ है इनकेस अनी कुछ होता है तो आपको क्या गर्म है और यह बैटेते उस अमेर्जनसी गेट पर तो वह एरोस्केस आई और इंग्लिश के अंदर दुनिया भर की काम नहीं बोल गई औ सबसे इंपोर्टेंट चीज जो मुझे बहुत अच्छी लगी जब मैं पहली बाट पर गया आप देख सकते हैं जब मैं मैं फ्लाइट पर बैठा वाहूं और मेरी चेयर पर पीछे क्वेस्टीज का लोगो है यह मैंने नहीं लगाया यह कंपनी ने लगाया चोटी चोटी चीज की केर करिये कंपनी ने यह नहीं लगाते कोई पर नी पढ़ता लेकिन चेयर पर लोगों लगाये मिरसाथ एक व्यक्ति और बगल में बैठें आप देख सकते हैं इनकी चेयर पर वेस्टीज का लोगों यह वेस्टीजिएन नहीं दे यानि के इस फ्लाइट में कौन वेस्टीजिएन ने कहां कहां बैठा है और व्यक्ति चेयर पर एक एक वेस्टीज का लोगों लगाये इतनी चोटी चोटी बारीक बारीक चीजिन का ख्याल कंपनी रगती है कि मुझे बहुत इमोशनल किया इस चीजन है क्या जरुवती छोटा सा काम था क्या जरुवती सब करने की लेकिन ट्रिप को यादगार बनाने के लिए कंप्टी ने यह सब यह किया हूँ पर मुझे मिले पहली बार मैंने वाट्स अमटी बहुत बार हुने के लिए यह वह पर एक मैं तो अगर यह कर सकता है तो आप और हम सब क्यों नहीं कर सकते हैं कि इनके साथ बड़ी तस्वीर हम लोगों ने वाट्ट सपर देखी तो पहले बार मुझे आपर मिले यह पठाएक एक तस्वीर जिसमें अपने सारे में पहले पार ता यह शोटा सा प्रेंस बताओंगा क्योंकि पहली बार आदमी जाता है तो बहुत सारी नई जो नजर था ना मेरी नजर थी उन लोगों पर जो वेस्टीज में नहीं है जो वहां पर प्लैट्फॉर्म बोर्डिंग के टाइम पर बैठे हुए थे वह सब बड़ा घूर के देख रहा था कि बाकी सब लोग क्या देख रहा है क्या सोच रहा है कि यह कि इतनी सारी पोट है लेकिन लोग के लिए अंजान लेकते हैं कोई नहीं है हमको पता है हमारी लिए क्या है तो आज यह शारुक खान और अमिताब बच्चिन से भी कम नहीं है वेस्टीजियन के लिए यह कुछ तस्वीर थी जो मैंने महांपर खिचवाई पहली बार था तो यह सारे नकली है नख़ी केले नकली आती है वह पर तस्वीर खिचा यह ने पार्ड़ से गए थे तो अलग-अलग फैसमें गएथ हम दोनों का टाइम इल्कुल अलग था पांश से छे गंटे कि यह सब पता ही है कि वहाँ पर भी सिम्भी लेनी होती है यह पता नहीं था कि हमारा नंबर चले गई नहीं महाँ पर अब कम्यूनिकेशन करें कैसे यह विक्ति कहा है तो तीन दिन के बाद जब बहुत कूछ और आज मैं यहां तक पहुचा हूं तो इन दोनों की बज़े से पहुचा हूं बड़े बड़े जहाद से गिर जाते हैं एक बीच पर चले जाते हैं तापू पर गिर जाते हैं आपने देखा हो ना तो यह वह बड़ा वाला जहाद है जिसके अंदर हमें घूमने का मौका मिला इसके अंदर 1900 वेस्टीजियन स्टे करें थे पानी के जहाद में निस सोलोगों करते थे लंच करते तो यह नहीं पता था इतने सारी जगह आपको देखने में बहुत चोटा लगा रहाओ लेकिन एक बड़े शहर से चोटा नहीं है आदमी अपना कमरा ढूंड नहीं पाता था हम कहां इसमें घूमने का मौका मिला यह सा यह सारी अक्टिविटीज पानी के जहाज के और गदे बहुत देखा था फेसबुक पर बहुत बहुत देखा था जिनका नाम है मिस्टर इर्षाद अहम्मद यह एक ऐसे वेक्ति मुझे बड़ा इंस्पायर किया जिस व्यक्ति को दिखाइ सब्सक्राइब, चलते होगा। जान में आपको अगर ये व्यक्ति वहा पर vais करके गया होगा उसके लिए तो लिए ने कौन में गया नीद करके गया है। और गूं जिसको दिखाई नहीं दिरा वो ट्रि ग मजह लिर है अगर यह कर सकते कोई यह शकते क्यों में एक पुल सकते लुग s अगर थो इनसे भी हिसाइव नहीं हो सकते हैं तो फिर हमारे अपर ओन ने हमारी बाली सर और कोई सबसे बड़ी inspiration में यहीं है नपढ़ वेकी पैसे कमा रहा है जिसके नहीं है बोगार जिसके के यहां के कर शकते किना नहीं करतेरों इस हैं 2 तविडसे है मझे तीसरह टुप किक अलगा नहीं व sug सब्सक्राइब कर सकते हैं इनके लिए इन्होंने तो मैं क्या बता हुआ डिरेक्ट सेलिंग की परिभासा ही बदल रखी इस टाइम पर नेट्वर्क मार्गेटिंग में इन से बड़ा योध्धा तो मेरे ख्याल से शायदी कोई योगा कोई भी नहीं दूर दूर तक कोई भी कामियाभी ओटोमेंटिकली सिस्टम बना जाएक सिस्टम आपको जादा मैनत करने की जरुवती नहीं यह सब ही वो लोग है जिनकी इंकम पांच लाग आठ लाग दस लाग बीस लाग पचास लाग एक करोड रुपे की इंकम है यह सब वो लोग है मतलब कहते हैं प्रेटफॉर्म की पावर है यह एक तस्वीर है कहां की यह केप टाउन शहर के सबसे मुझे टॉप व्यू की है और मैं आपको बता दो यहां पर माइनस में टेंपरीचर माइनस में और यह बात हमको पता नहीं थी हमको लगा ऊपर जा रहे हैं उपर तो ऐसी यह नॉर्मल लोगा लेकिन हम माइनस पर टेप्रिचर था आप दिख सकते हैं नवीन करण सर ने कैसी जगेट पहनी और यह नों ने कैसी जगेट पहनी लेकिन मुझे तो पता ही नहीं था कि यहां पर जंगल सफारी करने का मौका मिला जिंदिगी में पहली बार मैंने सफेद हाथी आज तक तो ब्राउन तो सुना था लेकिन सफेद जिंदिगी में पहली बार देखा यह ओपन गाड़ी है जिसके अंतर शेर हमारे सामने लड़ाई कर रहे हैं अब हमको लग रहा था यह ओपन गाड़े हमारे उपर ना आ जाए अच्छा हमारे उपर आता है क्योंकि उसको आपको दिखाई दे रहा है यह फूटबॉल स्टेडियम है क्रिकेट स्टेडियम से चार गुना बड़ा होता फूटबॉल स्टेडियम और यह बिल्कुल चोटा सा दिख रहा है यह इतनी जगाए कि यहां पर हमको सास लेने में दिक्कत हो रही थी औक्सीजन की कमी थी इतना उपर वेस्टीज अच्छा कैसे यह सब पॉसिबल कैसे हुआ यह सब पॉसिबला वेस्टीज के चाय सावन पेस्ट और वह गुलुकोजमाइन कैल्शिम जो मुझे दे कर गए था अगर वो दे कर ना जाते मेरे घर पर ना आते तो मैं यहां पर ना गुम रहा होता यह उस चीज की पावर है राइट यह कुछ तस्वीर थी जो मैंने पर इस साल की भी थी थी सोचके देखो 303 साल तक मैं नहीं जा पाया लेकिन मेरी बेटी तीन साल के उमर में घुम के आई है अगीन फिर देख सकते हैं वेश्टीज की लोगों फिर लगे हो हैं यहां पर फिरसे छोटी-छोटी चीज कोई करी जाती है यहां यहां पर ये आ पर तीस लोग गहे थे कौन कहां पता ही नहीं । इतने तरी जाते हैं चलता है कुछ अवर्ट नेजिगनेशन के बारे में बात करना चाहूंगा बड़ा जो किसे प्राइड मुंमेंट होता है सब के लिए यह वो मेरकां के लेफल था जब मैंश ब्साइज में तो मैंनेका अगली बार दैमिंध करके आएंगा और अकेले में जाए दाइमंड किया तो कंपनी ने दस दस लोग फिर खड़े कर दिया दस दाइमंड डिरेक्टर स्टेज में बलाए और फिर दस को एक अकेले तस्वीर कवाएगी मिलें तो इस पर मैं था और मैं अपनी वाइट को साथ लेकर गया तो हम दोनों लोगों ने इस पंद्रह हजार लोग के सामने क्राउं डिरेक्टर के ट्रॉफिल इसको बूलता है यह चीजे मैं कभी अपने प्रोफेशन में कभी न कर पाता बड़ा मजाया जब मेरी यहां पर तस्वीर क्राउं डिरेक्टर के लेवल पर तस्वीर आई इसमें और इसके बाद जो अगला किया मैंने को विट नाइंटी से पहले यूसीड का लेवल किया इसमें अगें 15,000 लोग सामने इंद्रा गांधी स्टेडियम के अदर अगें फुर मुझे यूनिवर्सल क्राउं डिरेक्टर का अवार्ड मिला बड़ा प्राइड फूल होता है कि यार मैं बिल्कुल सही मैं नहीं था 2015 से पहले और जब मैं वेस्टीज में आया वेस्टीज में जब हैल्ट सप्लेमेंट खाने शुरू करें तो आज लाइव देख सकते हो कितनी बदल चुकी है टोटल ट्रांस्वर्मेशन हो चुका है अगर मैं बात करूं अर्निंग के बारे में इंकम के बारे म एक हजार एकसो बारा रुपे बिजनस को सरेंडर कर दिया कि अब अप्लाइन की बात मानूंगा अपना दिमाग नहीं लगाँगा उसके बाद बिजनस करना शुरू करा दूसरे साल की नितम पहुंची एक लाग साथ हजार रुपे अगर एवरिज बात करूं तो लगबग अधिक कि आफ एक ड़े çıkarरी अधायगा उसलड़ को सब्सक्राइब तो में नेकर याज के बाद हम भी पैकेजे बदाएंगी पैकेज में धमाका ज़दा हो तो हम भी पैकेज बताएंगे। तो तीसरे साल का पैकेज बना वह साड़े 6Those रुपे गा महीने की इंकम बनागी 5000 रोबे राइट चौत्य साल में ये इंक्म पहुंची बाइस लाख नब्बेश रोपे का पैकेज पर इसमें महीने की इंक्म बन गई एक लाख नब्बेश रोबई इस बिजस में पांचमा साल लेकिन फिर भी इंकम रुकी नहीं पाच्वे साल की इंकम आई 32,16,000 और इसकी अगर मैं एवरेज निकालू बारा से डिवाइड कर दो तो हर मेने की लगबग दो लाख 68,000 रुपे छे साल छठा साल आया यह इंकम पहुंच गई 37,000,000 रुपे छटे साल की बता रहा हूं मैं टोटल एक्यूमिलेटिव नहीं बता रहा है आपको सिर्फ छटे साल की इंकम है 37,000,000 रुपे अगर इसको एवरेज मंतली निकाले तो 3,09,000 रुपे यह एवरेज मंतली इंकम बन है तो मेरा इस बिस्स से हाइस चेक है 4,181,626 रुपे अब मिशन क्या है अब मिशन है कर अपनी टीम के अंदर कम से कम सो लोग लगपत्ती बनाना है कम से कम सो ऐसे लोग होना चीह अभी कम से कम असे लोग इस जिनका चेक 1,00,000,000 रुपे से ज्यादा हो अधा आएगा तो यह अगला मिशन है कम से कम हमें मुझे एक लाख लोगों को एक लाक रुपे की इंकम कम से कम सो लोगों को करानी है अब बात करते हैं यह तो यह तो मेरी चोटी सी जर्नी अब मैं आपको बस और लोलुगा और दस मिनट करने का वीजन क्लिए कर लो इन वैसे आपका कोई भी हो सकता है कि आपको एक्स्र goat को चाहिए चाहिए तो उसके पास सब्सके बड़ा दाइम की फिर्फ सत नहीं है पैसा है लेकिन वह आधिand तो हर देख्टी को अपना पिंपॉइंट डूनना है कि मेरी तकलीफ क्या है तो आपको क्या टाइम फ्रीडम चाहिए अर्ली रिटार्मेंट चाहिए पॉर्ण ट्रिप्स घूमने का बड़ा शौक रहता है कि आपको या विरासत में आप अपने जाने के वाद अपने कि पिक्चर में आपको क्या का दिखाई लेता है इस तस्वीर में क्या दिखाई देता है कि मैं आपको इसले समझ में कि एक तरफ हम अपने पूरे परिवार का बौज लिए बैठे तो यह पिक्चर रहिये दर्शार है कि पूरे परिवार का जो जिब्मेदारी जो ह no पर यहां पर परिवार का मुख्या यह वेक्ति यह और उसके पूरे परिवार का चाहिए वो दादा दादी बच्चे वाई बाई बैन सबकल सबकर जिम्मेदारी किसके ओपर है इस व्यक्ति ने संभाल रखा है पूरे परिवार को यह सुर नो लेकिन फ्यूचर इस अंसर्ट से समालने की कोशिश करेगा कोशिश करेगा क्या समाल पाएगा कि मैं आप लोगों से पूछता है सब लोग इतने आ बैठे हुए जो काम आप करते हैं कि आपके परिवार वाले आपका काम कर सकते हैं नहीं कर पाएंगे अगर आप जौब करते हो आप अपने एक दिन हुआ कोशिश करेगा लेकिन परिवार करें की कोशिश में कर नहीं पाएगा यहां पर बीयाप देख रही हो तस्वीर में कि शुखे पर यहां यहां पर एक पिलड 돼 आगर यहां पर एक के लिग ऐसा आगर श forts यहां पर भी आजाए मौज हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी अब यह व्यक्ति रहे ना रहे इस परिवार को कुछ होगा गया कि यह परिवार अब स्टेबल रहने वाला है एक्जामपल्स आपके सामने हैं धेर सारे हैं लोगडाउन के अंदर हमने रिजवान सर को घोया लेक लेकिन आप सोचके देखो जो काम आप पहले कर रहे हो अगर वेस्तिज ना करो और आपको खुदा ना करे कुछ हो जाए तो क्या आपका परिवार चलेगा कि चलेगा वेलन गुड फिर मत करो वेस्तिज कोई जरूवत नहीं है ज्योंकि आपके पास पैसा भी है टाइम भी लेकिन लेकिन कई लगए कोई पता नहीं है मैं आप लोगों से कहता हूं इनवेस्त थ्री इयर इंवेस्तीज उसने अपने तीन साल लगाई तीन गंटे की पिच्चर को बनाने में एंवेस्त थ्री युर्संटेमिस में स्पद केवल अपने तीन सार लगा यह ऑत में के तने वाली सूपर डूपर ऊने वालिए deal केवल साल इनवेस्ट कर रहे हैं रहे कि लिगल में हैं से एकर हम ये काम कर लेते हैं, और रेगुलर करते हैं तो आउटमेयाभे आपके कदम शूबने वान। इस बिज़न में कम से कम कमीटमेंट लेकर आना तीन साल की कम लेकर आना नों क Cantonese क्ट बूंस में बीच में आते हैं। टेस्ट लिया जाएगा उपर वाला बहुत परखेगा कि तुम्हें दूं के ना दूं तो तीन साल तक टिके रहना मैं इस बुचस में हमेशा कहता हूं कि तीन साल के बीच में इन तीन साल के दौरार में तीन बार ऐसे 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 चलेंजिस आएंगे कि आपको लगेगा यार अब नहीं हो रहा है तर यह टीम छोड़ गई रोग लेना आपको इसे तक आ सकती है कि आपको वेस्टीज छोड़ना पढ़ेगा आपको ऐसी जगह पर आपको समाल के रखना तीन बार अगर आपने फेस कर लिया यह सिट्यूएशन काम्याभी आपकी एक अधन सुमने वाले तीन साल लगेंगे वेस्टीज के अंदर तीन साल से पहले नो डाउट आपको सफलता मिल सकते हैं लेकिन मैं ऑन एन एवरेज सभी के लिए बात कर रहा हूं तीन साल लगेंग बिए वेस्टीज की टीशट पैनके घर के पढ़ेंगा लेकिन मुझे पता है मुझे यहां पर प्रोफेश्टनल लोग्जो ड्रीमर लोग वो सुनने के लिया रहे हैं तो मैं इदर-दर के कपड़ों मैं नहीं बैठ सकता मुझे ड्रेस में बढ़ेगा मैं कहीं बर जाता ह उनको टाई पेंने में बड़ी शरम आती है कई लोगो बड़ी शरम आती है दो शरम करोगे तो कुछ नहीं होगा है मैं बहुत सअलों को देखता हूं कि जो जब वह पर पॉंसते हैं तब जाके वह क्या करते हैं अपना टाई कसना शुरू करते हैं उस्टे पहले प्रोफेशन कंट म हो जिसमें आपको दिखाना पड़ता है और आप दिखाई नीए लोगों को ड्रेस की कम्मिटमेंट नहीं के साira चला प्रावड करओ करके यह नीजीकी पताचला बैक से अपने कोट निकाल लिया जैल निकाल लिये पहनना शुरू कर देया शुद्स रजाते में प्रस्पेक्टिंग करने री स्थिंग इंच है तुटरी होगी है कि नॉलेज लेनी है आपको इस चीज का मास्टर बनना है आपको वेस्टिज की प्रोफाइल के बारे में और प्लान के बारे में कम्प्लीट लेनी है जब तक यह नहीं लोगे सफलता आपको मिलने वाली नहीं है तक मैंने एक हमाने एक लेवल जंप करोगे हर माईने यह चंप कर रहा है पांच पर संप की प्लाणिंगो वा प्रसेंट 6 प्लानिंग करो जब तक गोल्ड नहीं बन जाते एक लेवल हर मेने कविटमेंट चाहिए यह नहीं हो गया तो ठीक नहीं तो कोई नहीं सब्सक्राइब करना मस्त है सब्सक्राइब करने अपने उपर बिना इसके हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे तो जो बिन करेंगे आपको अपने अपनी करेंगे लोग कैसे करेंगे में देखता हूं लीडर लोग क्या करते हैं करते हैं बहुत बढ़ा बढ़ी वटला टॉपिक है कि एक नया व्यक्ति जो आपके बिजनस में आता है उसके साथ सही शुरुवाद कैसे करें हमारे लीडर बड़ा कि अगला स्टेज पता ही अपने को क्या करना है कि मैं आपको प्रॉपर गाइड करता हूं कि आपको अगले तीन महिने के अंदर क्या गरने तो इस बिजनस में आता है ना आपको उसको एक डोज दीना पड़ेगा आपको पता एक चोटा बच्इन लगता है जैसक को uriaफंड जायता यार कैसे लगाते वो पूरा इंजेक्शन उसके गुसा देते हैं वो भी कहता है क्यों लगा रहे हैं मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ लेकिन इस बिजस में भी आपको एक नए डिस्ट्रिबूटर को ठीका लगाना पड़ेगा ठीक है क्या है हम लोग क्या करते हैं तुम आ जाओ तुम जॉइन कर करने पडेंगे अगर मेरी मिरी शर्घ्र मानने को तया हूं इस ब करने को तयार हूं तो आपके की साथ नहीं है यह ना जॉइन करने überzeug करने नहीं है अगले तीन मानने तक कापको पहले नहीं जाओगे वो चोड़ नहीं सकता 90 दिन से पहले चोड़े घात जाएगी चलिए तो बता दो कि 90 दिन से पहले आपको इसनिए पहले बता रहा हूं आपको तीन मेने कर अंदर इस बिस्स का मास्टर बनना है यानि के ट्रिपल पी वेस्टीज की प्रोफाइल वेस्टीज का प्रॉडक्ट वेस्टीज का प्लान इसका मास्टर बन जाång आपको फील होना चाहिए कि मेरे से बहतर कोई नहीं बता सकता जो भी सी औटी कर रहा है इसके लोगों ने मना कर दिया वो कहता सर कोई नहीं जोड़ रहा विकार है और वो घर बैठ जाता है जब मिल ही नहीं रहे लोगों से तो फिर बढ़ेगा कैसे लोग आपके पास आएंगे कैसे आप क्लियर बता दो कि अगले 90 दिन के अंदर यानि कि अगले तीन मेने के अंदर मैं तुमारे साथ हूँ उसके बाद आपको अगले तीन मेने तक 50 लोगों से मुलाकात करने हैं इस ते बहुत मत कर देना उसको एक चीज़ और कर दो कि अगले तीन मेने तक बी इंटच आप हमारे टच में रहिएगा लोग जोइन करते हैं उसके बाद वो ऐसे गुमसुद विजनस को क्लियर कर दो कि अगले तीन मेने तक बीज़न से करना है आपने बहुत साय लोग क्या करते हैं अच्छा दस परसंट करता हूं मेरे घर के बगल में मेडिकल स्टोर वाला है दुचार दसजार का समान वार्ग देता हूं एक दुकान वाला है उसका चाय पत्ती प्लाइन के लिए कुछ भी करने का है डिमांग नहीं तरहे करो अपने 10 compliant के लिए ब्रोंश लेए के लिए तिगडम बाजी करने की जरूरत नहीं है आपको एक ही काम करना है प्लैन दिखाना है नए लोगों से मिलना है उसी तरीक से बिजनस करना है और लास्ट बटन लुट अगले तीन मेरे में वह क्लियर यह आपका काम होगा अगले तीन मेरे में जिस विक्ति को आज यहा अगले तीन मेले में अगर उसने यह काम करें और आपने उसने अगले तीन मेने तक की काम करा लिए तीन मेले में वह व्यक्ति ब्रॉंज लेवल पहुंच सकता है अगर वो पचास लोगों से अगले तीन मैंने में मिल जाएगा तो ब्रॉंज लेबल पहुंच जाएगा अगले तीन मैंने तक वो सारे इवेंट अटेंड करेगा तो तीन मैंने में ब्रॉंज पहुंच जाएगा कि अराम से ब्रॉंज पहुन सकता है लेकिन हो क्या रहा है एक नया व्यक्ति आया उसको पहले मैंने भी पांच पे दूसरे मैंने पांच पे तीसरे भी पांच पे जुड़ते जुड़ते उसके 600 हो गए तो वाट पे भी आ गया और हमको उसके कोई फर्क नहीं है बस उसके 100 कि सकता है तो यह बात हो जाती है कि आप ब्यक्ति को अपने बजस में कर आते हो और यह वह बात दो गई कि बच्चे को पैदा कि और छोड़ दिया अगर आप उसको पैदा कर रहा तो उसकी responsibility लो अगर आपने उसको वेस्टीज में जॉइन करा दिया है तो आपकी उसको काम्याँ बनाने की responsibility भी आपकी है वरना तो जॉइन ही मत कराओ यार छोड़ो उसको जो जहां था वो वहीं था क्योंकि जब वो उसको कुछ achievement नहीं होग है आपका बड़ा चेक बिग चेक साइस डिपेंट करेगा क्या आपको बड़ा चेक चाहिए कि नहीं चाहिए अगर आपको बड़ा चेक चाहिए तो आपको किन चीजों पर काम करना है number of people in your list आपने एक लिस्ट बना रख्योंगी यह डिपेंड करेगा क्या आपका बड़ अब कितनी सब्सक्राइन नहीं मुद ले जायं है यहम इसपे जितनी नहीं मिलेगा कि टीम के अंदर कितने लोग हैं आपको लोग को जो बढ़ेगा तीम का आपने कभी देखा कि सौ लोगों से आपने एक लाग का चेक कमा लियों। अबन लोगों के लगब लगब Naam Gir.'s अब दस लोगों से ब्रॉंज बन रहे हो समझ जाओ आपने तरीके से काम नहीं क्या आपने जोगार से काम किया आपने डबल पीवी का फायदा उठाया तरीके से काम करना है अपने को नंबर फॉलोवर अपका चेक बड़ा होगा के नहीं होगा यह डिपेंड करेगा आपकी कि अंदर आपके फॉलोवर कितने यानि कि आपने जो कह दिया वह पत्तर की लगी आपने कहा संडे सींटी चल रहा है वो कह रहे हैं आपका चेक बहुत तगड़ा आने वाल है फॉलोवर बढ़ाने रइट लास्ट लाइड है फॉर बिग नेटवोग इंवेस्टिज अगर आपको इस बिजस को बड़ा बनाने बड़ी टीम मैं बड़ा चेक कमाना तो आपको सबसे पहला काम करने क्या फार इंश्ट्री अटर्ण करनेWS मूब पांच बजे अटेंड कर रहे हो रात के दस बजे भी कर रहे हो लोगड़ान में बहुत कुछ सीखा लेकिन जब तक हम लोगों से नहीं बिलेंगे जब तक हम घर से बाहर नहीं निकलेंगे एक पीवी अपने आप नहीं आने वाला तो शोड़ प्लैन करना पड़ेगा पहला काम आपको शोड़ प्लैन करना है दूसरा काम या करना है शोड़ प्लैन तीसरा काम या करना है शोड़ प्लैन चौथा काम या करना है शोड़ प्लैन पांचवा इतना ही करना है असली लर्निंग आपको जूम मिटिंग से नहीं मिल सब्सक्राइब ये तोय तो आपको फील्ल में जाने पर सवाल उठेगा और प्रॉड्ड में जाने पर यडिव पाओगे फींट में कभी जाएगा कि सिस्टम क्या है आपको के अंदर ओनलाइन जूम मीटिंग के अंदर आप थोड़ा बहुत सीख सकते हो ज्यादा तर आपको लर्निंग और सीखने का मौका आपको फील्ड से मिलता है जब तक आप फील्ड में नहीं जाएंगे जब तक आप लोगों से नहीं मिलें ओके लक्षमी उतना घर के अपने लगों से मिलना पड़ेगा फ्रावी प्रस्पटिंग आणि लेकिन अपने को डर लगता है कि कैसे बता हूं कैसे बतांं और तक कभी एक विख्टी ऐसा नहीं वा जो ढूंडता हो गया और कोई तो मुझे व्युक्ति जोएन करा तो मुझे जोएन तो ये चोटा सा प्रेजेंटेशन था मेरा जो कम टाइम के दर मैंने आपको दिखाने की कोशिश करी हो सकता है आपको बहुत कुछ सीखने काम हों का मिला हो